नमस्कार दोस्तों, SIRJEE CLASSES में आपका स्वागत है। तो देखिए, जो आपका UPMRC का जो SCTO के लिए साइको टेस्ट जो होने हैं, तो उसका देखिए एग्जाम डेट भी आपका आ चुका है। तो देखिए, आपको जो है ऑफिशियल वेबसाइट पर जाने के बाद इसके बारे में जो आपको पूरा डिटेल इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएंगे। और देखिए दोस्तों, साइको टेस्ट बाय करने के लिए जो है आप लोग, अ, मेरे दिए गए व्हाट्सअप नंबर पे जो है संपर्क कर सकते हो। टेस्ट बाय करने के लिए आपको देखिए टेस्ट के साथ मशीन टेस्ट भी मिल जाएंगे। इस नंबर पे जो है आपको पे करना होगा, यहाँ पे इतना फाइव फिफ्टी रुपीज़ हमने रखा हुआ है। फिर आपको जो है मिल जाएंगे आपको log in I D within five minutes के अंदर में। तो देखिए दोस्तों, जब आप लोग इस ऑफिशियल वेबसाइट पे आओगे तो यहाँ पे देखिए आपको जो है इसके साइट पे आपको मिल जाएगा इन्फॉर्मेशन रिगार्डिंग एग्जामिनेशन का। आप यहाँ पे देख सकते दिया हुआ है कि all the candidate shortlisted for psychometric aptitude test for the post of SCTO are hereby inform that the जो आपका साइको टेस्ट होने वाला है, तो ये जो देखिए कंडक्ट आपका कराए जाएंगे बाईस सात दो हज़ार चौबीस से लेकर छब्बीस सात दो हज़ार चौबीस तक। तो आपका देखिए बाईस जुलाई से लेके आपका जो है छब्बीस जुलाई तक एग्जामिनेशन आपके होंगे और ये भी लखनऊ में आपका होगा। तो टेस्ट सेंटर और साथ में जो अदर डिटेल्स होंगे तो ये देखिए आपको जो है शेयर कर दिए जाएंगे। और आपको देखिए UPMRC की वेबसाइट को भी देखना है आपको फर्दर, अ, जो अपडेट्स जो रहेगा इसके रिगार्डिंग। तो यहाँ पे देखिए आपका देखिए डेट ऑलरेडी डिक्लेयर कर दिया गया है यहाँ पे एग्जामिनेशन का। तो आपके पास देखिए जो समय है वो भी देखिए काफ़ी कम रह गया है। यहाँ पे मान के चलिए कि दस दिन ही रह गए हैं आपके लिए। तो प्रैक्टिस आप जितना कर सकते हो वही जो है आपके लिए बेनिफिशियल रहेगा। तो प्रैक्टिस करने के लिए हमने देखिए टेस्ट सीरीज ऑलरेडी लॉन्च करवाया हुआ है, इसके लिए हमने जो है अरेंजमेंट कराया हुआ थर्ड पार्टी से। तो आप लोग देखिए टेस्ट देने के लिए जो है आप लोग, अ, टेस्ट बाय कर सकते हो। इसके रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन आपको ऑलरेडी हमने बताया हुआ है। आपको देखिए प्रैक्टिस करना होगा, जितना प्रैक्टिस कर सकते हो उतना ही जो है आपके लिए बेनिफिशियल रहेगा। तो देखिए एक बार फिर से आपको हम बता देते हैं यहाँ पे कि टेस्ट बाय करने के लिए आप लोग जो है मेरे दिए गए इस नंबर पे पेमेंट कर सकते हो। कोई भी मोड से आप लोग पेमेंट कर सकते हो यहाँ पे फाइव फिफ्टी रुपीज़ का। और स्क्रीनशॉट आपको सेंड कर देनी है इस व्हाट्सअप नंबर पे। और आपको फिर देखिए लॉगिन आईडी और डिटेल्स जो है आपको मिल जाएंगे विद इन फाइव मिनट्स के अंदर में ही, आपको जल्दी आपको मिल जाएगा। अगर कोई काम में बिजी रहते तो उसमें आपका ये टाइम उतना है, लेकिन आपको बाकी देखिए जो है आपको तुरंत ही आपको मिल जाएंगे ये। तो आपके लिए देखिए ये जो है टेस्ट काफ़ी बेनिफिशियल रहेगा। अगर आपको प्रिपरेशन करनी है एग्जामिनेशन का तो आप लोग इस टेस्ट में शामिल हो सकते हो यहाँ पे। और देखिए जितना प्रैक्टिस करोगे ना उतना ही जो है आपके लिए बेनिफिशियल रहेगा, क्योंकि देखिए एग्जामिनेशन में इसमें ऐसा नहीं कि क्वेश्चन आपके आते हैं इस तरीके से जो आपको पता नहीं रही, यहाँ पे एग्जैक्ट वही आता है जो आपको पहले ही से पता रहेगा। मतलब इससे आपके आने वाला तो वही आपको आएगा ही। मतलब कि जो इसमें पैटर्न है आपका, जैसे कि पैटर्न के बारे में आपको ऑलरेडी हमने बताया भी होगा इसके बारे में। इसमें देखिए आपको जो है टोटल इसमें से पाँच आते हैं आपके, इसमें से जो कंपोजिशन आते हैं इसमें एम्बेडेड फिगर का, फिगर एसोसिएशन का, मेमोरी का, ऑब्जर्वेशन का और एप्टीट्यूड का। तो आपको देखिए इन्हीं टॉपिक में से ही आपको मिलेंगे। तो आपको पहले ही से जब पता रहेगा कि हाँ इसमें किस तरीके का पूछा जाता है, तो आप लोग जितना प्रैक्टिस करोगे उतना ही आपके लिए बेनिफिशियल रहेगा। क्योंकि देखिए इसमें मैटर करता है एक्यूरेसी आपका यहाँ पे।
और अटेम्प्ट भी दोनों मायने करता है। तो इसमें जितना प्रैक्टिस करो उतना बेनिफिशियल रहेगा। और इसमें देखिए एक मशीन टेस्ट भी आपका आने वाला है, तो इसमें इसके लिए भी जो है हमने इंतजाम करवाया हुआ है। इसी में जो है आपको दोनों मिल जाएंगे एक ही साथ में आपको। तो आप लोग प्रैक्टिस करो जितना कर सकते हो, और कैसे बाई करना है तो इसके लिए जो है ऑलरेडी हमने आपको बताया हुआ है। और भी कोई डाउट आपका रहता है आप लोग कमेंट करना, इसका रिप्लाई आपको ज़रूर देंगे।